शराब माफिया, आज कल ही आप खबर छापिएगा या आज खबर छापिएगा कि फलाना थाना में दारू पकड़ाया है, और दारू कहाँ से आता है मैडम? आखिर दारू कैसे टप जाता है ये बताइए हमको। दारू इसलिए टपता है क्योंकि हमारा ग्राम रक्षा दल को जिस दिन नियुक्ति हो जाएगा, जिस दिन पावर हो जाएगा, मैं प्रशासन को ये बता देना चाहता हूँ कि एक भी शराब माफिया Bihar के अंदर में नहीं बचे। क्योंकि संघर्ष तो ये पूरा Bihar जान रहा है Bihar Gram Raksha Dal का, क्योंकि वर्षों से हम लोग गांधीवादी तरीका का आंदोलन करते आ रहे हैं। ये लड़ाई जो है, ये हम लोगों का लड़ाई, ये अंतिम लड़ाई है ग्राम रक्षा दल का। और हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष हैं काफ़ी योगदान दे रहे हैं Bihar Gram Raksha Dal के लिए। और मैं ये भी बता देना चाहता हूँ, अररिया जिला के माननीय सांसद श्री प्रदीप कुमार सिंह जी लोकसभा में, लोकसभा के मंदिर में जो आवाज़ उठाए थे ग्राम रक्षा दल के लिए, कम से कम उनके अढ़ाई लाख ग्राम रक्षा दल उनका हृदय में और दिल में बस गए हैं।
सलाम साथी, आप देख रहे हैं Hindustani Media, मैं आपके साथ खुशबू। तो हम आए हुए हैं अररिया के सुभाष स्टेडियम, जो कि ग्राम रक्षा दल के बैठक बुल यहाँ पे ग्राम रक्षा दल के प्रमुखता भी मौजूद हैं और मैं इसे जानना चाहती हूँ क्या मुद्दा पे ये बैठक बुलाए हैं। तो आइए।
सबसे पहले तो मैडम आपको हम तक पहुँचने के लिए हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूँ मैं। और मैं Bihar Gram Raksha Dal का जिला प्रवक्ता मोहम्मद परवेज़ आलम हूँ। और ये छोटा सा बैठक इसलिए रखा गया है क्योंकि हमारे जो Bihar Gram Raksha Dal हैं वो काफ़ी लंबे समय से संघर्ष करते आ रहे हैं और ये संघर्ष हमारे ग्राम रक्षा दल के द्वारा अभी तक टूटा नहीं है और ये संघर्ष तब तक जारी रहेगा जब तक ग्राम रक्षा दल का नियुक्ति नहीं हो जाता है। और ये ग्राम रक्षा दल का जो बैठक बुलाया गया है आज, इस वजह से बुलाया गया है क्योंकि हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष श्री राम प्रसाद राउत जी हैं, वो हमारे प्रदेश अध्यक्ष अभी पटना में हैं और कई मंत्रियों से भी मिल चुके हैं। इनके चलते ग्राम रक्षा दल को आ, मतलब यहाँ बुलाया गया है और ग्राम रक्षा दल को मतलब एकता बनाने के लिए हम लोग समझाने का काम करेंगे और ग्राम रक्षा दल को अपने अपने पंचायत में कार्य करने का जो है कि आश्वासन देंगे किस तरीका से कार्य किया जाता है और उसी के संबंध में हम बैठक बुलाए हैं।
तो हम आपसे भी जानना चाहते हैं, आप
जिला उपाध्यक्ष।
तो आप बताइए।
मेरा तो एक ही कहना है कि आप ही आपको प्रेस मीडिया को कि आज जो मेरा मुख्य उद्देश्य था ग्राम रक्षा दल का जो बैठक के लेकर, आज ग्राम रक्षा दल का हक की लड़ाई को लेकर हमारे Bihar Gram Raksha Dal के प्रदेश अध्यक्ष श्री राम प्रसाद राउत जी ने बहुत वर्षों से लड़ते लड़ते लड़ाई को कुछ मुकाम पर अभी मेरा कार्यभार हुआ है। और इससे पहले हमारे मधुबनी में इकसठ दिन का धरना भी जारी हुआ था, जिसमें माननीय पीएचडी मंत्री रामप्रीत पासवान जी भी आके आश्वासन दे के गए थे और माननीय मुख्यमंत्री जी से मिलाने का कार्य भी किए। माननीय मुख्यमंत्री जी भी निर्देश दे दे चुके हैं प्रधान सचिव जी को। और मुख्य बात यह है कि हम लोग आज एक संगठन का बैठक रखने का मेरा मुख्य उद्देश्य ये है कि एकता बनाने का कार्य करें।
जिला में एकता बनाए रखे रखें और प्रखंड में एकता बनाए रखने के लिए और पंचायत स्तर तक में जो भी ग्राम रक्षा दल कार्य कर रहे हैं, पंचायत में ड्यूटी कर रहे हैं या जो भी चीज़ कर रहे हैं, उनको ड्यूटी पर लगाया जाए पंचायत स्तर पर और हर कार्य को आगे बढ़ाया जाए। इसी को लेकर हम लोग बैठक किए हैं।
सुने हमारे जो जिला उपाध्यक्ष हैं बताए आपको, क्योंकि संघर्ष तो ये पूरा Bihar जान रहा है, Bihar Gram Raksha Dal का, क्योंकि वर्षों से हम लोग गांधीवादी तरीका का आंदोलन करते आ रहे हैं, गांधीवादी आंदोलन करते आ रहे हैं। और ये आंदोलन ऐसा वैसा आंदोलन नहीं है, यही सुभाष स्टेडियम है जहाँ की सैकड़ों बार हम लोग का प्रोग्राम हुआ है और हम लोगों का रैली, मोटरसाइकिल रैली यहाँ से निकाला गया है और हम लोग गांधी मैदान में भी एक बार धरना दिए थे और हम लोग का मधुबनी में भी इकसठ दिन तक धरना चलता रहा। इकसठ दिन धरना चलने के बावजूद में भी इकसठवां दिन हमारे पीएचडी मंत्री माननीय राम प्रसाद रामप्रीत पासवान वहाँ पहुँचे और धरना को हम लोग स्थगित कर दिए थे कुछ दिनों के लिए। लेकिन ये मैं बता देना चाहता हूँ कि ये लड़ाई जो है, ये हम लोगों का लड़ाई, ये अंतिम लड़ाई है ग्राम रक्षा दल का और हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष हैं काफ़ी योगदान दे रहे हैं Bihar Gram Raksha Dal के लिए। और मैं ये भी बता देना चाहता हूँ, अररिया जिला के माननीय सांसद श्री प्रदीप कुमार सिंह जी लोकसभा में लोकसभा के मंदिर में जो आवाज़ उठाए थे ग्राम रक्षा दल के लिए, कम से कम उनके अढ़ाई लाख ग्राम रक्षा दल उनका हृदय में और दिल में बस गए हैं और अढ़ाई लाख ग्राम रक्षा दल को वो दिल में बसाने का काम किए हैं, जो वो सदन में आवाज़ उठाए हैं, लोकसभा में आवाज़ उठाए हैं। क्योंकि मैं ये बता देना चाहता हूँ, हमारे जो माननीय श्री राम प्रसाद राउत जी हैं, जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, उसका संघर्ष खाली नहीं जाएगा। और हमारे ग्राम रक्षा दल से ये बता देना चाहता हूँ कि ग्राम रक्षा दल हमारा कार्य हर हर पंचायत में कार्य अभी कार्यरत है और कार्य कर रहा है, लेकिन भूखे पेट कार्य कर रहा है, कहीं से उसको सहयोग नहीं मिलता है। लेकिन हमारे प्रदेश अध्यक्ष और हम लोग चाह रहे हैं कि मंत्री द्वारा और सदन द्वारा, सरकार द्वारा हमारा जो है कि हमारा ग्राम रक्षा दल को भत्ता और वेतन मिले और हमारा ग्राम रक्षा दल को काम करने में भी मन लगेगा। आप अभी मैडम जान रहे हैं कि शराब माफिया बढ़ गया है Bihar में। शराब माफिया जब बढ़ गया है तो शराब माफिया क्या करता है? शराब माफिया आज कल ही आप खबर छापिएगा या आज खबर छापिएगा कि फलाना थाना में दारू पकड़ाया है, और दारू कहाँ से आता है मैडम? आखिर दारू कैसे टप जाता है ये बताइए हमको। दारू इसलिए टपता है क्योंकि हमारा ग्राम रक्षा दल को जिस दिन नियुक्ति हो जाएगा, जिस दिन पावर हो जाएगा, मैं प्रशासन को ये बता देना चाहता हूँ कि एक भी शराब माफिया Bihar के अंदर में नहीं बचेगा, एक भी शराब माफिया को नहीं छोड़ेगा हमारा Bihar Gram Raksha Dal. इसलिए अभी जो है शराब कभी किसी थाना में पकड़ाता है, कभी किसी थाना में पकड़ाता है, तो शराब को लेकर ही पूरा मुद्दा नहीं है। आज मैं आपको बता देता हूँ, पंचायत स्तर पर भी कई जगह चोरी डकैती का भी जो है कि ये मामला बढ़ चुका है, तो इसको कौन रोकेगा?
इसको रोकने के लिए कोई मुखिया या सरपंच का ज़रूरी नहीं है, कोई प्रतिनिधि का ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वहाँ बिहार Gram Raksha Dal को आ, रहना पड़ेगा। और बिहार Gram Raksha Dal अगर चाह लेगा तो चोरी डकैती कुछ भी पंचायत में नहीं होगा और रात्रि पहरी पहरी भी हमारा Gram Raksha Dal देगा। जय हिंद, जय भारत, जय Gram Raksha Dal, जिंदाबाद जिंदाबाद।
अपने ब्रांड, कंपनी या संस्थान के प्रचार प्रसार के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे संपर्क करें। जल्दी करें ताकि आप बढ़ सकें और भी आगे। आप हमारे YouTube channel Hindustani media को सब्सक्राइब करें। अगर आप Facebook पे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है।